नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। एक और बेहतरीन वैकेंसी आप सभी के सामने है। अगर देखा जाए तो इंश्योरेंस की कंपनी यहाँ पे है और ये जो वैकेंसी है UIIC, अभी ईएसआईसी की भी वैकेंसी आने वाली है, एमटीएस वगैरह की। यहाँ पे UIIC की लगभग 300 पद असिस्टेंट के, बहुत बेहतरीन पद आपके लिए ये भी है। ईएसआईसी जो इंश्योरेंस कंपनियों की वैकेंसी होती है, मैं थोड़ा सा आपको शुरुआत में ही हिंट देना चाहूंगा कि ये थोड़ा सा बैंकिंग पैटर्न पे होते हैं, लेकिन इससे पूर्व में ये वैकेंसी 2017 में आई थी, तब लगभग छह सौ छियानवे पद थे और वहां पे जो पैटर्न था वो क्या था, वो प्रीलिम्स और मेंस, जैसे आईबीपीएस कराता है टीयर वन टीयर टू में, उस हिसाब से था। इस बार इन्होंने टीयर वन टीयर टू हटा दिया है, पैटर्न हटा दिया है, तो हो सकता है एकदम चेंज कर दिया है। केवल जो मेंस वाला पैटर्न था वैसा कर दिए, चालीस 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 क्वेश्चंस का, उस हिसाब से पांच सेक्शन चालीस क्वेश्चन दो सौ आपके क्वेश्चंस का पेपर होने वाला है। तो पैटर्न चेंज हुआ है, मे बी इनके क्वेश्चन पूछने का तरीका भी बदलेगा। इन सब के बारे में संपूर्ण जानकारी मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊंगा। अभी अगर आप UIIC की तैयारी करना चाहते हैं, आप इसके बारे में जानकारी चाहते हैं, तो Pariksha Plus चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। मैं इसके बारे में डिटेल जानकारी देता हूं कि कौन इसके लिए एलिजिबल है, कौन इसके लिए फॉर्म भर सकता है और किसको कितना ज्यादा मदद मिलेगी इसमें और किस प्रकार से इसकी तैयारी होगी, कितनी बेहतरीन वैकेंसी है, ये एक एक करके मैं आप सभी को यहाँ पे बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, ये टोटल वैकेंसी है, UIIC की बात है, यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस कंपनी में तीन सौ असिस्टेंट पद के लिए है। ये देखा जाए तो छह साल बाद वैकेंसीज आ रही हैं। टोटल तीन सौ पद है। ये रीजनल वैकेंसीज होती हैं, स्टेट वाइज वैकेंसी होती हैं। अच्छी बात यह है कि ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, लेकिन आपको जो ज्वाइनिंग है आप अपने रीजन में ले सकते हो, जिस रीजन से आप बिलोंग कर रहे हो, और लगभग हर रीजन की वैकेंसी है। या आप नोटिफिकेशन की जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पे दे दी जाएगी, आप वहां से इसे देख सकते हो कि किस जोन में कौन सी वैकेंसी है। अभी सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी है उसके बारे में चर्चा कर लिया जाए तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी जो है वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन तीस नौ दो हजार तेईस तक इन्होंने लिया है कि इस डेट को आप क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होना चाहिए। आप सिंपल बीए हो, बीएससी हो, बीटेक हो, बीकॉम हो, किसी भी प्रकार का ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास है तो आप इसे फॉर्म भर सकते हो। इन्होंने एंड बोला है knowledge of reading writing speaking of regional language of the state of recruitment is essential. जहां पे आप अपना पद चाहते हो, जहां पे सिलेक्शन लेना चाहते हो, जहां पे नौकरी करना चाहते हो, उस रीजन की लैंग्वेज आनी चाहिए। जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, तो यहाँ पे अगर आप आ, क्या बोल सकते हो कि हिंदी अगर आपकी आती है तो यहाँ हिंदी चलेगा। आप किसी साउदर्न स्टेट से कर रहे हो तो तेलुगु आता है, तमिल आता है, कन्नड़ आता है, या फिर अगर मलयाली आती है, जो भी आप रीजनल लैंग्वेज आपकी है, राजस्थानी आती है, ये सारे ही रीजनल लैंग्वेज आपका उसमें क्या होगा, क्वालिफाइंग पेपर होगा और इसका मार्क्स नहीं जुड़ेगा, मार्क्स जो जुड़ेगा सिंगल पेपर का जुड़ेगा। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें जो क्राइटेरिया है, एज जो क्राइटेरिया है वो पहले अट्ठाईस साल थी, इस बार बढ़ा के तीस साल कर दी गई है, तो दो साल का रिलैक्सेशन और है। इसके अतिरिक्त भी जो बाकी कैटेगरीज हैं, ये जनरल के लिए मैं बता रहा हूँ, बाकी कैटेगरीज जैसे एससी, एसटी, ओबीसी, क्रमशः ओबीसी में तीन साल, एससी एसटी में पांच साल, और जो विडोड वुमेन है, एक्स सर्विसमैन है, इन सबका 10 साल अपने हिसाब से, बाकी जो कैटेगरी है उस हिसाब से जैसे बाकी एग्जाम में मिलता है रिलैक्सेशन, वैसे रिलैक्सेशन भी यहाँ पे मिल रहा है। जो सैलरी आपकी होगी वो लगभग सैंतीस हजार रुपए पर मंथ होगी। जो स्टार्ट बेसिक पे से देखा जाए बाईस हजार चार सौ पांच से लेके बासठ हजार दो सौ पैंसठ तक जाएगी। ये लगभग इनकी इंक्रीमेंट की बात की गई है, ठीक है। तो यहीं पे मैं आपका एज भी लिख दे रहा हूं। एज जो है वो मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम आपकी अट्ठारह होनी चाहिए और आप ग्रेजुएट, सॉरी अठारह कह रहा हूं, मैक्सिमम आपकी तीस होनी चाहिए और आप क्या होना, आप ग्रेजुएट किए हो, मतलब कि आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। तो एज है आपकी तीस, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपका graduation, knowledge of regional language है बट उसका केवल क्वालिफाइंग पेपर होगा। एक बार मैं आपको पैटर्न दिखा दे रहा हूं। ये एज कैटेगरी है एक दस तिरानबे को यहाँ पे एंड not later than तीस नौ दो हजार तेईस में क्या होना चाहिए, इक्कीस साल मिनिमम दिया हुआ है, मैक्सिमम तीस साल दिया हुआ है, इस बात का ध्यान देना। बाकी सबका रिलैक्सेशन इसको आप देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मैं आपको इसका पैटर्न दिखा देता हूं, बाकी सारी डिटेल जानकारी मैं अलग वीडियो में आपको लाके इसका दे दूंगा किस प्रकार से आपको तैयारी करना है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बताएं कि आप में से कौन कौन तैयारी करना चाहता है। हालांकि एक थोड़ी सी यहाँ पे बेकार बात मैं बोल लूं या फिर थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट बोल लूं कि इसकी वैकेंसी का जो फॉर्म है वो एक हज़ार रुपए थोड़ा सा ज़्यादा है, ऐसा नहीं करना चाहिए, बट फिर भी वो तो कंपनीज पे है, इंश्योरेंस कंपनी ही है, गवर्नमेंट के अंतर्गत चलने वाली है। पांच सेक्शन होंगे सभी में चालीस चालीस चालीस, जिसमें चालीस कंप्यूटर होगा, बाकी सारी चीजें सेम है। रीजनिंग हो गया, मैथ्स हो गया, इंग्लिश हो गया और आपका क्या हो गया, जीए और जीके हो गया। ये पचास पचास मार्क्स के होंगे, मार्क्स दो सौ पचास है, मतलब कि आप मेंस वाला पैटर्न जो पिछला था वही आप बोल सकते हो, बस प्रीलिम्स इसमें हटा दिया गया। अभी इसी में आपका क्या हो जाएगा, इसी एक ही पेपर होगा, एक ही पेपर के आधार पर आपका क्या होगा, चयन होगा। इसके साथ रीजनल लैंग्वेज का पेपर होगा, लेकिन रीजनल लैंग्वेज का पेपर आ, क्या होगा, केवल क्वालिफाइंग होगा और उसमें भाषा ज्ञान केवल पूछा जाएगा। वो डिटेल में मैं आपको अलग से वीडियो में बता दूंगा। इसमें आपके पॉजिटिव, जो पॉजिटिव मार्क्स हैं वो एक नंबर है और जो निगेटिव मार्क है ये वन फोर्थ है, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव, कितना है, जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स का इसमें दिया जाएगा। और जो पेपर का ड्यूरेशन होगा वो 120 मिनट का होगा, मतलब दो घंटे में आपको 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहेंगे। इसके अतिरिक्त इसमें जो भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी मैंने आपको दे दिया है। आप मुझे जरूर बताइए कमेंट करके कि आप में से कितने लोग इंश्योरेंस या बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करते हो। ये अगर आप बैंकिंग या इंश्योरेंस एग्जाम में, जैसे अगर आप ई एस आई सी का फॉर्म भरना चाह रहे हो तो मुझे लगता है कि लगभग दोनों की तैयारी सेम है। वहां पे भी प्रीलिम्स और मेंस टाइप में होगा, बट जिसका मेंस वाला पेपर होगा वो लगभग सेम पेपर आपका यहीं पे होगा। वहां पे पचास पचास क्वेश्चन, यहाँ पे चालीस चालीस क्वेश्चन। अतिरिक्त जो लोड आपका है वो केवल कंप्यूटर का, कंप्यूटर आपको हर जगह आशीष सर ने बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया है, इसके लिए भी पूरी मदद कर दी जाएगी। इसके बारे में कोर्स किस प्रकार से ला रहे हैं वो सब कुछ हम लोग अभी तो कुछ नहीं बताएंगे कोर्स इसका ला रहे हैं कि नहीं ला रहे हैं। अगर कोर्स लाएंगे तो आपको जरूर बताएंगे। आप लोग कितने, ये मुझे कमेंट में जरूर बताओ कि आप में से कितने लोग चाहते हैं कि Pariksha Plus UIIC, ESIC, banking, इन सबके कोर्स लेके आए। तो एक बार मुझे कमेंट में अवश्य बताइएगा। अन्य कोई परेशानी हो, अन्य कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछेगा, आपके सारे प्रश्नों का जवाब दिया जाएगा। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।